Hello everyone, welcome to my YouTube channel POLITICAL ATLAS. मेरा नाम एकता शर्मा है और मैं political science के डिफरेंट टॉपिक को यहाँ पर लेकर आती हूँ और बहुत ही इजी वे में कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करती हूँ। जैसा कि अभी हमारा ba part 1 के लिए सीरीज चल रहा है origin theory of state का, और ये हमारा Lecture 6 होगा। अभी तक मैंने इस पे 5 लेक्चर अपलोड कर दिया है, यानी origin theory of state के यहाँ पे 4 जो थ्योरी है वो आ चुके हैं और ये थ्योरी नंबर 5 है, बट लेक्चर ये 6 होगा। तो आज हमारा जो थ्योरी है ORIGIN THEORY का, matriarchal theory है, यानी राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत, मातृसत्तात्मक सिद्धांत। तो चलिए समझते हैं क्या है ये। So let's start our chapter. Okay, आज हम लोग देखेंगे राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांत में मातृसत्तात्मक सिद्धांत, और इसमें मैं इन सब चीजों को डील करूंगी जिसमें है मातृसत्तात्मक सिद्धांत का अर्थ एवं विशेषताएं, मातृसत्तात्मक सिद्धांत के समर्थक, मातृसत्तात्मक सिद्धांत की आलोचना and conclusion of patriarchal and matriarchal theory. जो पैट्रियार्कल थ्योरी है ये मैं अपलोड कर चुकी हूँ मेरे इसके Previous video में। अगर अभी तक आप origin theory of state के वीडियोस नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप देख रहे हो ना यहाँ पे, हाँ यहाँ जाके आप देख सकते हो। तो मैंने पैट्रियार्कल थ्योरी क्लियर कर दिया है। आज हम लोग सीधे matriarchal theory पे आते हैं और समझते हैं इन सभी चीजों को। ओके, तो सबसे पहले आज हम लोग क्या समझेंगे, आज हम लोग देखेंगे मातृसत्तात्मक सिद्धांत का अर्थ क्या है और उसकी क्या विशेषताएं हैं, meaning and features of the matriarchal theory. देखिए, मातृसत्तात्मक सिद्धांत को समझने से पहले मैं थोड़ा सा पितृसत्तात्मक सिद्धांत के बारे में बता देती हूँ। हालांकि Previous video है, आप देखे हो तो गुड, नहीं देखे हो तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे डील कर देती हूँ। पितृसत्तात्मक जो सिद्धांत था उसका मानना था कि जब राज्य की उत्पत्ति होगी तो वहां पे सत्ता का अधिकारी एक जो परिवार है उसका प्रधान मुखिया करेगा और वह मुखिया एक माता नहीं होगी बल्कि एक पुरुष होगा और वह पिता होगा। वहां पे पिता की भूमिका सर्वोपरि होगी, पिता ही उस राज्य का अधिकारी होगा और सभी जितने भी अधिकार हैं और सभी कुछ जो है वो पैतृक परिवार कहलाएगा, यानी सब कुछ पिता के कंट्रोल में होगा। तो वह था पैतृक सिद्धांत, ठीक है, या फिर हम लोग उसे बोल सकते हैं पितृसत्तात्मक सिद्धांत। तो ये हो गया। अब हम लोग देखेंगे मातृसत्तात्मक सिद्धांत। तो इसमें यह है कि समाज की सबसे प्राचीन इकाई पैतृक परिवार न होकर मातृक परिवार थी, यानी जो पिता, जो पितृसत्तात्मक है वो पैतृक परिवार को अहमियत दे रही थी, जबकि जो मातृक सिद्धांत है वो बोल रही है कि समाज की सबसे प्राचीन इकाई जो है वो मातृक परिवार होगी, यानी कि माता का होगा, यहाँ पे इंपॉर्टेंस माता का होगा। ओके, मनुष्य का सबसे पहला संगठन टोली या झुंड होगा, ठीक है, जो बंदर आदि जीवों में आज भी पाया जाता है। यानी मातृ सिद्धांत के अकॉर्डिंग मनुष्य का सबसे पहला जो संगठन बनेगा, जो ग्रुप बनेगा, वह टोली होगा, एक झुंड के तरह का होगा, ठीक है। यहाँ पे झुंड कहने का मतलब हो जाता है कि लोग ग्रुप में रहेंगे, एक पैक के रूप में रहेंगे, ठीक है, जहाँ पे जैसे बंदर आदि जीव जंतु रह रहे उस तरह से। जबकि पितृसत्तात्मक सिद्धांत का मानना था कि जो सबसे पहला मनुष्य का अगर कोई संगठन होगा तो वह परिवार होगा। तो देख रहे हो ना किस तरह से डिफरेंसेस यहाँ पे, इनका मानना है पहले संगठन होगा, जबकि पितृसत्तात्मक का मानना है कि पहले परिवार होगा। नेक्स्ट है, स्त्री और पुरुष स्थायी विवाह के बंधन में नहीं बंधे थे। यानी उस जमाने में मातृ सिद्धांत के जो लोग हैं उनका कहना है, जो सब जो इस सिद्धांत को सपोर्ट करते हैं उनका कहना है कि उस जमाने में स्त्री और पुरुष जो थे वो विवाह के बंधन में, स्थायी विवाह के बंधन में बंधे हुए नहीं थे, यानी परमानेंट मैरिज की कोई भी व्यवस्था वहां पे नहीं थी, टेम्पोररी मैरिज हम लोग कह सकते हैं। तो इससे क्या हुआ, प्रारंभिक समाज में जो एक स्त्री होती थी उसके कई पति होने की प्रथा प्रचलित थी। ये ऐसा उस समय मातृ जो सिद्धांत जो दिए हैं, जो विचार दिए हैं, उनका ऐसा मानना था कि एक स्त्री के कई पति होते थे, कई हस्बैंड होते थे। ऐसी स्थिति में संतान को केवल उसकी माता का ज्ञान होता था, पिता का नहीं, क्योंकि जो माता होती थी, जो स्त्री होती थी, उसके बहुत सारे हस्बैंड होते थे, तो जो उसके बच्चे होते थे उनको केवल अपनी माँ के बारे में ही पता होता था, उसके पिता के बारे में पता नहीं होता था। ओके, देन ये है कि संतान, परिवार और संपत्ति पर माता का अधिकार होता था, पिता का नहीं। कहने का मतलब है अपने जो बच्चे हैं या फिर उनका जो परिवार होगा या उनके जो भी प्रॉपर्टी होंगे तो उस पर केवल और केवल उस स्त्री का, उस माता का अधिकार होगा, पिता का अधिकार नहीं होगा, क्योंकि वहां पे जो फादर होते थे वो अननोन होते थे, उसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं होती थी। और इसलिए उत्तराधिकार कौन होगा, माता से ही जाना जाता था। यानी माता के जो वंशज जो, जो जाएंगे, जो, जो माता के फैमिली से, फीमेल के फैमिली वाले जो होंगे उन्हीं का उत्तराधिकार माना जाएगा, पिता का उत्तराधिकार यहाँ पे नहीं माना जाएगा। ठीक है, यानी जो लेडी है, जो महिला है, उसके जो फैमिली जो मेंबर्स हैं उनके ही जो लोग हैं वही आएंगे सत्ता संभालने के लिए। ठीक है, फादर की तरफ से कोई भी लोग नहीं आएंगे। नेक्स्ट है, अब हम लोग देख लेते हैं कि जो मातृ सिद्धांत है उसकी क्या विशेषताएं हैं। सबसे पहला यह है कि वैवाहिक जो संबंध थे अस्थायी थे, दैट मीन्स रिलेशनशिप था वो टेम्पोररी था। ठीक है, नेक्स्ट है कि जो रक्त स्थान यानी कि जो ब्लड रिलेशन है वो केवल और केवल माता के माध्यम से जाना जाता था, क्योंकि यहाँ पे पिता का कोई भी रोल नहीं है। नेक्स्ट है, परिवार की जो प्रतिनिधि है और जो स्वामी होंगे वो माता होंगी, पिता नहीं होंगे। यानी जो रिप्रेजेंटेटिव होगा जो फैमिली का, जो फैमिली का जो स्वामी होगा, जो ओनर होगा, वो केवल और केवल उसकी जो माँ है वह होगी। ठीक है, बच्चे की माँ जो है वही होगी, वहां पे फादर का रोल यहाँ पे नहीं है। नेक्स्ट है कि पारिवारिक संपत्ति पर माता का ही उत्तराधिकार होगा। जो पारिवारिक संपत्ति अगर हम बोले कि फैमिली प्रॉपर्टीज वगैरह जो चीज भी है वहां पे उस फीमेल का ही अधिकार होगा, उस माता का ही अधिकार होगा। यहाँ पे जेंट्स जो मेल होते हैं उनका कोई भी यहाँ पे कोई भी रिलेशन यहाँ पे नहीं बनता है और उनके साथ कोई भी नाता नहीं जुड़ता है।
अब हम लोग अपने सेकेंड टॉपिक पे आ जाते हैं कि मातृसत्तात्मक सिद्धांत के कौन-कौन लोग समर्थक हैं, ठीक है, supporters of the matriarchal theory. अब देखो, अगर आप पितृसत्तात्मक सिद्धांत का मेरा वीडियो देखे हो तो वहां पे मैंने बताया था कि जो पितृसत्तात्मक सिद्धांत है उसके कुछ आलोचक हैं, जो आलोचक जो थे वही यहाँ पे मातृसत्ता जो सत्तात्मक सिद्धांत है उसके समर्थक हो जाएंगे। अगर आप नहीं देखे हो तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे आपको कोरिलेट करा देती हूँ। Okay, wait, just wait and watch. ये है हमारा पितृसत्तात्मक सिद्धांत, ठीक है। तो ये देखिए पितृसत्तात्मक सिद्धांत की आलोचना आ गई, प्रीवियस वीडियो का मैं दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे क्या हम लोग देखे थे, पितृसत्तात्मक सिद्धांत के आलोचक में कौन है, मैकलेनन है, जेंक्स है और मॉर्गन है, है ना। तो यही जो तीन लोग हैं यही हमारे मातृसत्तात्मक सिद्धांत के सपोर्टर बन जाएंगे और फोर्थ यहाँ पे एक मैन जुड़ जाएगा वैशोफन। तो ये हो गए सपोर्टर्स, अब याद कर लो। तो वैशोफन का कहना है कि जो प्रारंभिक समाज जो थी उसमें न केवल वंश परंपरा माता से होती थी और संपत्ति का अधिकार स्त्री को मिलता था, न केवल वंश परंपरा ही माता से चल रही है या फिर संपत्ति का अधिकार उस स्त्री को मिल रहा है, बल्कि समाज में स्त्री की स्थिति भी जो दयनीय स्थिति पितृसत्तात्मक सिद्धांत में थी वह जो स्थिति थी दयनीय नहीं होके अब काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई थी, ऐसा मानना है वैशोफन का। क्लियर है? नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। फिर क्या हुआ, इन जो विचारक हैं कौन कौन, मैकलेनन है, जेंक्स है एंड मॉर्गन है, इन तीन विचारकों ने क्या किया, इन इन लोगों ने सर हेनरी मैन, और सर हेनरी मैन कौन है, he is the supporter of patriarchal theory, पितृसत्तात्मक सिद्धांत की ये प्रमुख सपोर्टर है, ये मैं बता चुकी हूँ। तो इन लोगों ने सर हेनरी मैन के विचार का खंडन किया है, और किस विचार का खंडन किया है कि परिवारों ने बढ़कर कुलों का और कुलों ने जातियों का रूप धारण किया, क्योंकि कहीं ना कहीं पितृसत्तात्मक जो सिद्धांत है उसका मानना था कि शुरू में परिवार होते थे और परिवार से कुल जाति बना, जाति से समाज बना, तब जाके समाज से राज्य का निर्माण हुआ। तो इन लोगों ने इस विचार का पूरी तरह से खंडन कर दिया है। ओके, नेक्स्ट है कि मातृक सिद्धांत मानता है कि बड़े समुदाय से छोटे समुदाय का जन्म होता है, यानी कि इन लोगों का मानना है कि शुरू में क्या था ना कि बड़े बड़े समुदाय रहते थे, उससे जाके छोटे समुदाय का निर्माण हुआ है, ना कि छोटे समुदायों से बड़े समुदाय का, जैसा कि पितृसत्तात्मक सिद्धांतवादी मानते हैं। देख रहे हो कितने दोनों में डिफरेंसेस है, पूरा एकदम उल्टा है। ओके, इस सिद्धांत के अनुसार, मातृक सिद्धांत के अनुसार समाज का प्राचीन प्रारंभिक जो समुदाय था वह कबीला था, परिवार नहीं था। अब हम लोग जो पैतृक सिद्धांत पढ़े हैं उसमें हम लोग ये पढ़े थे कि जो सबसे पुराना या सबसे प्राचीन जो समुदाय होगा वह परिवार होगा according to patriarchal theory. But यहाँ पे जो मातृक सिद्धांत है उसका मानना है परिवार सबसे छोटा समुदाय या फिर सबसे प्राचीन पुराना समुदाय परिवार नहीं होके कबीला होगा, और कबीला से कुलों का जन्म होगा, कुलों से विभाजित हो जाके घराना में बन जाएंगे, ठीक है, विभिन्न तरह के घराने हो जाएंगे और तब लास्ट में घराना से परिवार का डेवलप्ड होगा। तो ऐसा मानना है मातृक सिद्धांत का, जबकि पैतृक सिद्धांत का ऐसा मानना नहीं था। पैतृक सिद्धांत का कहना था, ओके मैं यहाँ थोड़ा सा बता देती हूँ, ठीक है। हम्म, पैतृक सिद्धांत का कहना था अकॉर्डिंग टू पैट्रियार्कल थ्योरी, इनका क्या मानना था? देखिए, इनका ये मानना है कि परिवार से जाति बने, जाति का निर्माण होने के बाद चला गया समुदाय, समुदाय के बाद समाज में चेंज हुए और समाज में चेंज होने के बाद वो लोग राज्य का रूप धारण किए। ऐसा मानना था पितृक सिद्धांत का कि परिवार से जाति में जाते हैं, जाति विभक्त होकर समुदाय बनती है, समुदाय जब वृहद रूप धारण कर लेगा तो समाज बनेगा और समाज जब एकदम एंड स्टेज पे पहुंच जाएगा तो कहीं ना कहीं वो एक स्टेट का रूप धारण कर लेगा। ऐसा मानना है पेट्रियार्कल थ्योरी का। बट यहाँ पे अगर हम लोग देखें जो हमारा ये है, जो matriarchal theory है, उसका मानना पहले कबीले थे, कबीले विभाजित हुए कुलों में, कुल विभाजित हुए घराने में और तब जाके घराना बड़ा रूप लेके परिवार बना। ठीक है, यानी यहाँ पे बड़े समुदाय से छोटे में कबीलों में चेंज होते हैं। क्लियर है ये चीजें? चलिए नेक्स्ट हम लोग अब देख लेते हैं आगे। नेक्स्ट है कि इन लोगों ने क्या किया, जो इस सिद्धांत के सपोर्टर हैं कौन कौन हो जाएंगे, मैकलिनन, मॉर्गन, वेस्टफेन और जेंक्स। इन लोगों ने बोला कि जो मातृक परिवार है इसकी पुष्टि, इस जो विचार वो लोग दे रहे हैं इसकी पुष्टि कहीं ना कहीं हमें द्रविड़ जातियों, ऑस्ट्रेलिया और मलाया की जो मूल निवासी हैं उसमें हम लोग को देखने को मिले, क्योंकि कहीं ना कहीं आज भी ये जो मातृक परिवार वाले जो विचार है उसका उदाहरण देखने को मिलता है। यानी कि वहां पे माता की भूमिका सर्वोपरि होती है, सत्ता पे अधिकारी माता का होता है, फीमेल का होता है, पिता का नहीं होता है। क्लियर है? अब हम लोग आ जाते हैं कि मातृसत्तात्मक सिद्धांत की आलोचना क्यों की गई है और किस आधार पर की गई है, यानी क्रिटिसिज्म ऑफ matriarchal theory. तो सबसे पहला है कि जो मातृक सिद्धांत है उसको पैतृक सिद्धांत की तरह ऐतिहासिक समर्थन नहीं मिलता है। अगर आप पैतृक सिद्धांत का पढ़े हो थ्योरी मेरा, तो उसमें मैं बता चुकी हूँ कि उसे इतिहास के तौर पर वहां पे उस चीज को पिता, जो पिता संबंधी जो विचार दिए गए हैं, सत्ता संबंधी जो विचार दिए गए हैं, उसको इतिहास के तौर पर वो सही नहीं है। और ऐसा ही विचार मातृक सिद्धांत को लेके है कि इतिहास इस बात का दावा नहीं करता है कि ऐसा कोई विचार था जो राज्य की उत्पत्ति के संबंध में दिया गया है, इसीलिए ये ऐतिहासिक दृष्टि से यह सिद्धांत सही नहीं है। नेक्स्ट है पैतृक सिद्धांत की तरह परिवार राज्य का आधार है। जिस तरह पैतृक सिद्धांत ने बोला कि परिवार जो है, फैमिली जो है राज्य का आधार होगा, वही चीज यहाँ पे मातृक सिद्धांत भी माने, लेकिन यहाँ पे परिवार राज्य की उत्पत्ति और विकास का एकमात्र कारण नहीं है, इसीलिए इस सिद्धांत के भी कड़ी आलोचना की जाती है। क्योंकि अगर हम लोग फैमिली को मान के चल रहे हैं कि फैमिली से हमारा राज्य का निर्माण हो रहा है, तो वो कहीं ना कहीं हमें क्या बोल सकते हैं, गलत रास्ते पे ले जा रहा है, या इस जो थ्योरी है स्टेट किस तरह से यहाँ पे डेवलप हो रहा है उसको क्लैरिफाई नहीं करता है। दो तरह की बातें सामने आ जाती है। इसीलिए जो पैतृक सिद्धांत है ठीक उसी तरह मातृक सिद्धांत भी परिवार को सपोर्ट करता है, बट परिवार से राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई, उसका विकास कैसे हुआ, एकमात्र कारण नहीं बनता, क्योंकि कई ऐसे भी कारण रहे हैं जिससे राज्य का निर्माण हुआ है। नेक्स्ट है, यह सिद्धांत केवल कुटुंब और वंश का प्रारंभिक विकास बतलाता है। ये चीज मुझे लगती है कि पैतृक सिद्धांत वाले भी बोले थे कि उसका आलोचना में भी ये चीजें हैं कि ये जो सिद्धांत है कहीं ना कहीं केवल परिवार के बारे में बताता है, किस तरह से वंश आगे बढ़ रही है, वंशावली प्रक्रिया किस तरह पर अपनाई जा रही है, इन चीजों के प्रारंभिक विकास को बताता है, किस तरह से इसका विकास हुआ, उन्हीं चीजों को लेके चलता है मातृक सिद्धांत हो चाहे पैतृक सिद्धांत हो। इसीलिए कहीं ना कहीं मातृक सिद्धांत की भी कड़ी आलोचना की जाती है। ओके, नेक्स्ट है, ओके, ये हो गया आलोचना। अब हम लोग सीधे आ जाते हैं कंक्लूजन पे, और मैं यहाँ पे केवल matriarchal theory का कंक्लूजन नहीं करूंगी, मैं पैट्रियार्कल थ्योरी का भी कंक्लूजन करूंगी, क्योंकि जब मैंने पैट्रियार्कल थ्योरी पढ़ाया था वहां पे कंक्लूजन नहीं किया था, वो मेरा छूट गया था, इसीलिए मैंने इन दोनों को एक साथ कर दिया है। तो अगर आप बीए में हो ना तो आपको थ्योरी बेस पे इस तरह से क्वेश्चन आता है कि पैट्रियार्कल थ्योरी और matriarchal theory एक दूसरे से किस तरह से संबंधित है, या राज्य की उत्पत्ति का पितृसत्तात्मक सिद्धांत और मातृसत्तात्मक सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, एक आलोचनात्मक वर्णन करें या आलोचनात्मक टिप्पणी करें। तो जब आप इस तरह से बताओगे तो आपको पैट्रियार्कल थ्योरी का जो मैं बता चुकी हूँ प्रीवियस वीडियो में, आपको उन सभी चीजों को लिखना होगा, और matriarchal theory का जो ऊपर में अभी मैं चार चीजें बताई हूँ उनको लिखना होगा, तब एंड में आपको कंक्लूजन देना पड़ेगा इन दोनों का मिला के, इसलिए मैंने इन दोनों को एक साथ यहाँ पे कर दिया है। मेरा ये छुट गया था तो कोई बात नहीं, अलग से यहाँ पे मैं कर दी हूँ, चल जाएगा। तो आप भी इस चीज को ऐड कर लेना। चलिए समझते हैं क्या कंक्लूजन निकला। पैतृक और मातृक सिद्धांत दोनों ही समाजशास्त्रीय सिद्धांत हैं, राजनीतिक नहीं। यानी कि क्या हुआ, जो पैतृक सिद्धांत है मातृक सिद्धांत है, इससे राज्य की उत्पत्ति हो रही है, ये इस बात को पूरी तरह से मतलब सामने नहीं आ रहा है कि हाँ भाई चलो इस तरह से पिता जो है सत्ता का अधिकारी होगा, परिवार से राज्य का निर्माण हो रहा है, कबीले से राज्य का निर्माण हो रहा है। तो इन सभी बातें कहीं ना कहीं राजनीतिक रूप से, पॉलिटिक्स रूप से सही नहीं है। हालांकि हम एक समाज में रहते हैं तो समाजशास्त्रीय दृष्टि से यह सिद्धांत सही है, बट पॉलिटिकल वे से यह सिद्धांत सही नहीं है। समाज में यहाँ पे ना मात्रा शायद यहाँ होना चाहिए, माँ के बाद यहाँ पे सा में हो गया, तो आप इसको ठीक कर लेना। ओके, थोड़ा मिस्टेक तो हो ही जाता है। तो हम लोगों ने क्या समझा कि पैतृक और मातृक सिद्धांत दोनों ही पॉलिटिकली नहीं है, ये दोनों जो सिद्धांत है सोशियो पॉलिटिकल थ्योरीज है, ठीक है, ओनली पॉलिटिकल हम इसे नहीं बोल सकते। देन इन दोनों सिद्धांतों का समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से भले ही कुछ महत्व हो, हाँ होगा, अगर आप समाजशास्त्री पढ़ रहे हो, that means कि अगर आप सोशियोलॉजी पढ़ रहे हो तो आपको वहां पे भी इन, इन चीजों को पढ़ना है, तो वहां पे इन चीजों का महत्व है। बट अगर हम पॉलिटिकली वे से देखें, क्योंकि हमारा जो मेन है political science, राजनीति विज्ञान, तो वहां पे हमें राजनीति को लेके चलना है। तो कहीं ना कहीं ये सिद्धांत के बारे में पढ़ा जाता है, बट इनका कोई यूज ऐसा नहीं है, बस जानने के लिए इनको पढ़ना है। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि इन दोनों सिद्धांतों का समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से भले ही महत्व हो, लेकिन राजनीतिक विज्ञान की दृष्टि से इनका कोई विशेष महत्व नहीं है। तो इस तरह से ये कंक्लूजन हो जाता है। अगर आप इतना लिख दोगे तो आपको बहुत ही अच्छे से नंबर मिल जाएगा, और अगर आप एकेडमिक लेवल पे नहीं हो तो भी समझने के लिए आपको काफी ज्यादा ये हेल्प करेगा मेरा लेक्चर। तो चलिए अपने लेक्चर के एंड पे आ जाते हैं। I hope कि आज का लेक्चर आपको मेरा समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मेरे चैनल का नाम POLITICAL ATLAS है और मैं यहाँ पे एक इनिशिएटिव कर रही हूँ ताकि जो ज़रूरतमंद बच्चे हैं, जो स्कूल कॉलेज नहीं जा सकते या फिर जिनके पास बुक्स वगैरह नहीं होती है, पढ़ाई के साधन नहीं है, तो वो इन वीडियोस को देख के अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रख सके। और मेरा, मेरी तरफ से ये एक छोटा सा हेल्प है, मे बी उन बच्चों को काफ़ी ज़्यादा मददगार होगा। तो चलिए, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्लीज़ उन तक पहुंचाने की काफ़ी ज़्यादा हेल्प कीजिए। आज के लिए इतना ही, सो थैंक यू।